10 जून बड़ा शुक्रवार, साल की सबसे बड़ी एकादशी निजिला एकादशी बना सुप सैयोग, बस एक चुटकी हल्ती और दो तुलसी के पत्ते, चमका देंगे आपका भागे, हर कष्ट दूर करेंगे भगवान विश्णो, और भूल कर भी ना करें ये काम, ओम सबस्क्रतै का ये महागरि, शाय नमा, राथी राथी दोस्तो, कैसे हैं आप सब, दोस्तो इस पार निजिला एकादशी का प्रत करने से साल भर के सभी एकादशियों के बरावर पुन्यपल प्राप्त होता है, इस प्रत को पांडु पुत्र भीम ने रखा था, इसले इसे भीमसेनी एकादशी या पार्णव एकादशी भी कहते हैं। यह ब्रत बिना कुछ खाई पिये रखा जाता है, इसमें जल भी नहीं पिया जाता। इस ब्रत में फलहार भी नहीं किया जाता। एक आदशी के सूर्य दे से लेका द्वादशी के सूर्य दे तक नेजल रहकर ब्रत किया जाता है, मानेता है इस दिन जो व्यक्ति खुद नेजल रहकर भामार या किसी जुरत्मन व्यक्ति को शुत्य पाने से भरा घड़ा दान करते हैं, उन्हें जीवन में हमेशा सुख के प्राप्ति होती है और उनके जीवन में सुक्सम्रद्धी बनी रहती है नेजला एकाध शीजी का ब्रदकर्णी से भागवान बिश्टु जी के साथ ही धनकी दEVR मा लक्ष्मी के कृपा प्राप्त होती है जीवन भर धन की कोई कमी नहीं रहती ब्याज जी ने नेचला एकादशी का महत्व बताते हुए कहा था कि इस एकादशी का पुन्य समस्ति तीथों और दानों से अधिक है केवल इस दिन मनुष्य नेजल रहने से पापों से मुख्ध हो जाता है जो जिसने नेचला एकादशी का ब्रत किया है वह चाहे भ्रम हत्यारा हो मधपान करता हो चोरी की हो या गुरू के साथ द्वेश किया हो मगर इस ब्रत के प्रभाव से बहर स्वर्द को जाता है इस ब्रत को कहने से करोण पल सौने के दान का फलप्राप्त होता है दोस्तों इस करने वाले हैं आज की इस वीडियो में हम आपको निजला एकादशी के इस अद्बु संयोग पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाई बताने जा रहे हैं इस उपाई को बस आपको एक चुटकी हल्ती और दो तुलसी के पत्तों से करना है इस उपाई को करने ज सभी समस्याइं दूर हो जाती हैं भगवान विश्णो मा लक्ष्मी जे के किरपा से धन में बरकत होती है और घर में धन्धानने की कभी कोई कमी नहीं रहती घर में सुख सम्रध्धी आती है दोस्तों वीडियो में आगे पर ने इसे पहले वीडियो को लाइक कर अपनी फ् अप एकादशी पर दिन में या रातरी में किसी भी समय कर सकते हैं लेकिन उपाए करते समय आप सच्छता और पवित्ता का विश्ष ध्यान रखें उपाए करने के लिए सच्छ बस्त धारन करें इसके बार आप थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी लें और दो तुलसी के पत्त या फित तुलसी जी के पौधी के पास जो अपने आप से तोटे हुए पत्ते पड़े हो आप उन्हें उठा कर उनसे भी है उपाए कर सकते हैं अब आप अपने मंदिर के सामने आसन विछा कर बेठ चाएं भागवान जी के सामने एक शुद्धिखी का दिया चलाएं और ए इसके बाद आपने पातर में जो हल्दी रखी है उसमें आप थोड़ा सा गंगा जल मिलाएं गंगा जल ना हूँ तो थोड़ा सा शुद्ध जल मिलाएं अब आप एक तुलसी जी का पत्ता लें इसके बाद भगवान विष्णू जी के इस मंत ओम नमो भगवते वासु दे इस मंत ओम महलक्षमी नमा का जाप करते हुए उस पत्ते पर आप हल्दी से तिलक करें फिर इस पत्ते को आप महलक्षमी जी के सामने रखते हैं दोस्तों भगवान विष्णू जी के सामने आपने जो तुलसी का पत्ता रखा है आप उसे उठाएं और अपने हाथ में इस पत्ते को भगवान विष्णू जी के सामने रखते हैं फिर आप मालक्षमी जी के सामने से पत्ते को उठाएं और अपने हाथ में पकड़ें इसके बाद मालक्षमी जी के महामंत्र ओम महालक्षमे नमा का 108 बार जाप करें मंत्र का जाप करने के पश्चाद अब आप इ यह समस्या आप भगवान पिश्णू मालक्ष्मी जी को बताएं और अपनी सबी समस्याओं को अपनी धन सम्बंदी सबी समस्याओं को दूर करने की प्रातना करें और खर्मी सुक्सम्रधी बनी रहे इसके भी प्रातना करें इसके बाद आप भगवान पिश्णू मालक्ष्म जी के सामने उन तौनों तुलसी जी के पत्तों को उठा लें और अपने माथे से लगाएं अब आप इन तुलसी जी के पत्तों को अपने तिजोरी यानि की धन रखने के इस्थान पर रखें कहते हैं कि तुलसी जी के पत्ते पैसे को आकरशित करते हैं इसलिए भगवान इसके अलावा अगर आपके पर्स में पैसे नहीं टिकते हैं और हमेशा जेव खाली रहती है तो भगवान बिश्णू मालक्ष्मी जी को अर्बित किये हुए इन तुलसी के पत्तों को आप अपने बॉलेट में रखें। इससे आपका बॉलेट हमेशा पैसों से भरा रहेगा लेकिन दोस्तों ध्यान रखें कि आपका पर्स अगर चमड़ेवा हो तो आप उस पर्स में तुलसी जी के पत्ते ना रखें। आप तुलसी जी के इन पत्तों को अपने घर में ही धन रखने के इस्थान पर रखने के अलाबा घर में धन दानने की बढ़ोत्री के लिए आप अपने रसोई घर में तुलसी जी के इन पत्तों को कुछ रुपयों के साथ रखते हैं ऐसा करने से घर में धन धानने में बढ़ोत्री होती है। दोस्तो ध्यान रखें तुलसी जी बहुत ही पवित्र और पुझनी होती है। इसलिए तुलसी जी के इन पत्रों को कभी भी अशुत हातों से ना छून। महिलाएं पीरट के दोरान इनको इस पश भूल कर भी ना करें। दोस्तो शास्तों में बताया गया तुलसी जी के पत्ते और हल्दी का ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को कहने से भगवान विश्णु मा लक्ष्मी जी की कृपा से धन धान्ने में दोगना चोगना बढ़ोत्री होती है। और घर में हमेज़ा शुक्षम्रद्धी बनी रहती है। दोस्तों नेजला एकादशी के दिन कुछ वातों का विशिश ध्यान रखें। कुछ ऐसे कारे हैं जिनहीं फूल कर भी ना करें। दोस्तों जो व्यत्ती स्वस्थ हैं और नेजला एकादशी का ब्रत रख सकती हैं। उन सभी को यह ब्रत अवश्य ही रखना चाहिए। जावल और जो का सेवन नहीं करना चाहिए। नहीं इस दिन आपको प्यार लहसन खाना चाहिए। और तमाकू, मद्रा, मीठ अंडे का भी इस दिन भूल कर भी सेवन ना करें। साथी इस दिन पूजन में भी जावल का इस्तमाल ना करें। अगर आपने ब्रत रखा है, तो रात को सोई नहीं। पूरी रात जाग कर आप जागरन करें। पूरी रात आप भगवान विश्नुची के नाम का कीतन कर सकते हैं। या फिर ओम नमो भगवते वासु देवाय मंतर का जाप कर सकते हैं। मानिता है रात जागरन करने से ही नीजना एकादिशी ब्रत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। नीजना एकादिशी के दिन दान करने का विशिश महत्व है। इसलिए इस दिन अगर कोई आपके द्वार पर आता है, तो भूल कर भी उसे खाली हाथ ना लोटाएं। जीब जमीन पर खूमते रहते हैं। इसलिए आज की दिन घर में पहुचा ना लगाएं। क्योंकि पहुचा लगाने से अंजाने में भी अकर किसी जीब की हत्या आपके हाथ से हो जाती है, तो इससे आपको पाप लगेगा। इस दिन ना खून ना काटे, बाल ना काटे और शेप भी ना बनाएं। इस दिन पूण भ्रमचर्य का पालन करें। ज्यादा से चादा ओम नमो भगवती वासुदेवाय मंतर का जाप करें। इस दिन लडाई छगडा ना करें, किसी की चुगली ना करें, किसी का दिल ना दुखाएं। ब्रत रखने वाले व्यक्ति ब्रत का पारण शुब महुरत में ही करें। ब्रत पारण करें। यानि की ब्रत खोलने का शुब महुरत आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मे मिल जाएगा आज के दिन फूल कर भी किसी जीप को नुकसान ना पहुचाए किसी का दिल ना दुखाए साथ ही आज के दिन फूल पत्ती ना तोड़े तुलसी जीप के पत्ते भी ना तोड़े दोस्तों नेजला एकादिशी के दिन इन सभी बातों का विशिश ठ्यान दखें उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइख करें हमारी इस वीडियो का अपने फ्रेंड्स और रिस्तेदारों में जदर से ज़ादध शियर करें जिसे भखे भी इसका लाब उठा सके हमारी और भी वीडियोज के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तैंक्स फॉर वाचिंग राधे राधे